नमस्कार दोस्तों आपका फिर से स्वागत है रुद्र होम रेमेडिज में दोस्तों आज के समय में कोई ऐसा नहीं है जो अपने चेहरे का ठिक धंग से ख्याल नहीं रखता हो आज का दोर फैशन का दोर है जिसमें कोई कभी किसी से कम नहीं दिखना चाहता है अगर किसी party में जाना है तो चार दिन पहले से ही तयारियों में जूट जाते हैं जिससे की उस दिन कोई समस्या नहो इसी तरह जब हम अपना make-up उतारते हैं तो साफ पानी से मुँ धो लेते हैं लेकिन आप चानते हैं कि आपका चेहरा धोने का तरीका आपके स्किन के लिए कितना खतरनाक साबित हो सकता है हम चेहरे धोते समय अक्सर ऐसी गलतियां कर देते हैं जिसके कारण हमारे स्कीन सही नहीं रहती है वो बेजान भी हो सकती है जानिये ऐसी कौन सी गलतियां है जो हमें नहीं करनी चाहिए दोस्तो आप हमारे इस यूटूब चैनल पे नए हैं तो हमारे इस यूटूब चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें ताकि हेल्थ और ब्यूटी से रिलेटेड सारे वीडियो का अपडेट लगातार आपको मिलता रहे जब भी आप अपने चेहरे को धोने जाएं तो इस बात का ध्यान रखे कि जिस पानी का इस्तमाल कर रहे हैं वो ना ज्यादा ठंडा हो और नहीं ज्यादा गर्म हो इससे आपके चेहरे को नुक्सान हो सकता है इसलिए हलके गुन-गुने पानी से अपना चेहरा धोएं इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि कभी भी साबुन से अपना चेहरा ना धोएं इससे आपको नुक्सान हो सकता है अगर फेश वाश खत्म हो गया है तो इसके बदले आप बेशन का इस्तमाल कर सकते हैं कभी भी चेहरे को धोने से पहले अपने हातों को साफ करें क्योंकि आपके चेहरे से ज्यादा आपके हात गंदे होते हैं जिससे आपको चेहरा धोने से फादा नहीं तो नुक्सान जरूर होगा कभी भी अपने चेहरे को रगड कर नहीं पोछना चाहिए जब भी पोछे कोमल हातों से पोछे अपने चेहरे को बार बार नहीं धोना चाहिए कई लोग मानते हैं कि बार बार चेहरा धोने से गोरे होते हैं जबकि ऐसा नहीं है ऐसा करने से आपकी स्किन बेजान हो सकती है जब भी आप अपने चेहरे का मेकप उतारना चाहती हैं तो सीधे पानी से अपने चेहरे को ना धोएं उससे पहले कॉटन लेकर अपने चेहरे को पोच लें इसके बाद पानी से चेहरा साप करें अगर आपने पहले ही चेहरा धोया तो मेकप के लवन आपके स्किन के रोमचिदर में चले जाएंगे चेहरे को स्क्रब करना बहुत ही जरूरी है लेकिन इसके लिए अपने हाथ का इस्तमाल करें अगर आपने स्क्रबर का इस्तमाल किया तो आपकी स्किन रगड भी सकती है जिससे इसका निशान पड़ जाएगा चेहरा धोते समय इन बातों का ख्याल रखें दोस्तो आपको ये जानकारी कैसी लगी आप हमें जरूर बताएं आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक पे हिट कर दीजे और इस वीडियो को ज़्याद से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी लोगों के पास ये जानकारी पहुत सकें और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें बाए दोस्तों स्टे फिट स्टे हल्दी